आज हम फोटोशॉप में Rounded Corner Frame को कैसे क्रिएट किया जाता है वो टेक्निक आज आपको बताएंगे। ये जो स्क्रीन में आप देख रहे हैं Rounded Corner Frame, इस प्रकार के फ्रेम को हम फोटोशॉप में कैसे बना सकते हैं वो टेक्निक आज मैं आपको सिखाऊंगा। तो सबसे पहले एक इमेज को आप ओपन कर लीजिए। इमेज ओपन करने के लिए आप शॉर्ट कमांड का यूज़ कर सकते हैं कंट्रोल प्लस ओ। मैंने ऑलरेडी एक इमेज ओपन कर रखी है, सेम इमेज को मैंने ओपन कर रखा है यहाँ पर। इसमें हमें क्या करना है, इमेज जब आपकी ओपन हो जाए तो आपको टूल पैनल में जाना है और यहाँ पर राउंडेड रेक्टेंगल टूल, इस टूल को हमें यहाँ सेलेक्ट करना है। और ऑप्शन बार में जैसे आप इस टूल को सेलेक्ट करेंगे तो ऑप्शन बार में आपको यहाँ पर शेप को सेलेक्ट करना है। पाथ पिक्सल्स नहीं होना चाहिए, शेप सेलेक्ट होना चाहिए। कलर से हमें कोई मैटर नहीं करता, यहाँ पर कलर कुछ भी हो। यहाँ पर जो स्ट्रोक की वैल्यू है वन, वन पिक्सल्स लिखा हुआ है, तो इसको भी हमें कुछ नहीं करना है यहाँ पर। और जो ये रेडियस है, ये रेडियस आपकी इमेज साइज़ के ऊपर डिपेंड करेगा। यदि आपकी इमेज साइज़ छोटी है, रेजोल्यूशन उसका कम है, तो आपकी ये वैल्यू यहाँ पर कम हो सकती है। तो ये मेरी जो इमेज है वो काफ़ी बड़ी है, इसलिए मुझे यहाँ पर वन फिफ्टी पिक्सल्स लेना पड़ रहा है। तो यहाँ पर मैं 150 पिक्सल्स टाइप कर रहा हूँ, तो डिफरेंट इमेज में ये वैल्यू कम ज़्यादा हो सकती है। उसके बाद लेफ़्ट से राइट की ओर लेफ़्ट क्लिक दबाकर ऐसे ड्रैग करना है और ये फ्रेम आपका यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। जितना आप बड़ा बनाना चाहते हैं, मैंने इतना ड्रैग कर लिया, ये ब्लैक कलर से यहाँ फिल हो गया और ये हमारा एक फ्रेम राउंडेड रेक्टेंगल शेप में यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसके बाद हमें लेयर पैनल को एक्टिव करना है। लेयर पैनल को एक्टिव करने के लिए हम शॉर्ट कमांड का यहाँ यूज़ करेंगे एफ सेवन और मूव टूल को हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर मूव टूल को सेलेक्ट करने के लिए आप शॉर्ट कमांड we का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मूव टूल को मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया और शॉर्ट कमांड का यहाँ यूज़ करेंगे control plus A. Control plus A करते ही ऑप्शन बार में हमें यहाँ पर बहुत सारे अलाइनमेंट के ऑप्शन दिखा रहा है यहाँ पर, जिसमें सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है अलाइन हॉरिजॉन्टल सेंटर और ये जो ऑप्शन है आपका अलाइन वर्टिकल सेंटर, इसको क्लिक कर देना है ऐसे। और उसका इस सिलेक्शन को डीसेलेक्ट करने के लिए हम शॉर्ट कमांड का यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस डी। अब ये जो बैकग्राउंड वाली लेयर है, इस बैकग्राउंड वाली लेयर को हमें अनलॉक करना है। तो अनलॉक करने के लिए बैकग्राउंड वाली लेयर के ऊपर आप डबल क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप ये जो लॉक है इसके ऊपर भी क्लिक कर सकते हैं, या इस लॉक को ऐसे पकड़ के थ्रैश के ऊपर ऐसे छोड़ भी सकते हैं। आप ये जो बैकग्राउंड वाली लेयर है इसको मैं रीनेम कर देता हूँ, इसको नाम मैं दे देता हूँ बीजी। और ये जो बीजी वाली लेयर है, इस बीजी वाली लेयर को लेफ्ट क्लिक दबाकर मैं ऐसे राउंडेड रेक्टेंगल वन वाली जो लेयर है उसके ऊपर ऐसे छोड़ देता हूँ लेफ्ट क्लिक दबाकर। तो ये हमारी ऊपर चले गई है लेयर और राउंडेड रेक्टेंगल वाली जो लेयर है वो नीचे हो गई है। अब बीजी वाली लेयर के ऊपर आप माउस का पॉइंटर ऐसे लेके जाइए और ऑल्ट दबाइए और धीरे से माउस का पॉइंटर जैसे आप नीचे लेके आएंगे बिना क्लिक दबाए तो ये एक छोटा सा आइकन ये दोनों लेयर के बीच में ऐसे बन रहा है। जब आप ऑल्ट दबाएंगे तभी ये आइकन एक्टिव होगा और सिंपली बिना ऑल्ट को छोड़े लेफ्ट क्लिक को हम ऐसे यहाँ पर दबा देना है, जिससे क्या होगा, बीजी वाली लेयर हमारे राउंडेड रेक्टेंगल वन वाली शेप लेयर में क्लिपिंग मास्क हो जाएगा ये। अब इसके बाद हमें क्या करना है, एक न्यू ब्लैंक लेयर लेना है, जिसके लिए मैं यहाँ पर शॉर्ट कमांड का यूज़ करूँगा कंट्रोल शिफ्ट एन। इसको हम रीनेम कर देते हैं यहाँ पर मास्टर बीजी में इसको नाम दे देता हूँ यहाँ पर, और इसको मैं वाइट कलर से फिल करूँगा। तो सबसे पहले आप कीबोर्ड में डी दबाइए। डी दबाते ही हमारा यहाँ पर फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर यहाँ पर ब्लैक एंड वाइट में कन्वर्ट हो गया। और उसके बाद सिंपली कंट्रोल प्लस डिलीट या बैक स्पेस दबाकर आप वाइट कलर को यहाँ फिल कर सकते हैं। अब मास्टर बीजी वाली लेयर को आप लेफ्ट क्लिक दबाकर सबसे नीचे ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो ये सबसे नीचे हमारा चले गया। अब उसके बाद राउंडेड रेक्टेंगल वन जो हमारी लेयर है यहाँ पर, इसको आप सेलेक्ट कीजिए यहाँ पर और एफएक्स पैनल में, लेयर पैनल में जो ये एफएक्स आपको दिखा रहा है बॉटम में, यहाँ क्लिक करेंगे। स्ट्रोक, स्ट्रोक में आपको क्लिक करना है, जिसमें जो वैल्यू है हमारी एट पिक्सल्स रहेगी। पोजीशन आपका आउटसाइड रहेगा, ब्लेंडिंग मोड नॉर्मल रहेगा, ऑपोसिटी हंड्रेड रहेगी, फिल टाइप कलर रहेगा। कलर में आप यहाँ क्लिक कीजिए और ये वैल्यू आपको यहाँ पर टाइप करना है C C nine four five seven, okay में क्लिक करना है। फिर उसके बाद आपको ड्रॉप शेडो इस ऑप्शन में क्लिक करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो ब्लेंडिंग मोड है आपका मल्टीप्लाई होना चाहिए, कलर ब्लैक होना चाहिए। इसमें क्लिक करके आप ब्लैक कलर ले लीजिए ऐसे। और जो ऑपोसिटी है यहाँ पर 50% रहेगा। ये एंगल 135 हमने यहाँ रखा है, डिस्टेंस 48, साइज 24। तो ये डिफरेंट इमेज में ये वैल्यू चेंज हो सकते हैं, तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और सिंपली ओके में हमें यहाँ पर अब क्लिक कर देना है। इसके बाद आप मास्टर बीजी वाली लेयर को सिलेक्ट कीजिए यहाँ पर और फिर से वंस अगेन हम एफएक्स वाले पैनल में जाएंगे। स्ट्रोक, स्ट्रोक में सेम हमारी वैल्यू 8 पिक्सल्स रहेगी, लेकिन जो पोजीशन है हमारे यहाँ पर इनसाइड, ब्लेंडिंग मोड नॉर्मल रहेगा, ऑपोसिटी 100 रहेगी, फिल टाइप कलर रहेगा और कलर सेम। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे सेम वैल्यू जो हमने राउंडेड रेक्टेंगल वाले लेयर में जो स्ट्रोक की कलर वैल्यू डाली थी सेम वैल्यू यहीं पर हमें पेस्ट करनी है, C C nine four five seven. Okay में आपको यहाँ क्लिक कर देना है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, कलर ओवरले में हम क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग मोड हमारे यहाँ मल्टीप्लाई रहेगा, ऑपोसिटी 100 रहेगी, कलर हम यहाँ चेंज करेंगे seven seven A three B one five. Okay में आप यहाँ क्लिक कर दीजिए। आप इसके बाद हम पैटर्न ओवरले में क्लिक करेंगे यहाँ पर। ब्लेंडिंग मोड हमारे यहाँ पर नॉर्मल रहेगा, इस चीज़ का ध्यान रखिए। ऑपोसिटी 100 रहेगी, स्केल 100 रहेगा। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ क्लिक करना है और ये जो गियर आइकन बना है आपका यहाँ पर, इसमें क्लिक करना है और कलर पेपर ऑप्शन को आपको यहाँ सेलेक्ट करना है ऐसे।
और इसको ओके में यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप ओके में क्लिक करेंगे तो बहुत सारे ऑप्शंस हमें यहाँ दिखा रहे हैं। तो हमें यहाँ पर वाइट विथ वुड फाइबर ये जो ऑप्शन है इसको सिलेक्ट करना है, ओके में यहाँ क्लिक कर देना है। तो जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा कॉर्नर राउंडेड फ्रेम यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। सो फ्रेंड्स, बहुत ही ईजिली हमने Rounded Corner Frame को यहाँ क्रिएट कर लिया है। यदि आपको ये tutorial पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ-साथ Bell icon को भी प्रेस कीजिए। Thank you friends for watching my video.